Hi friends, मैं प्रियंका आप सभी का मेरे चैनल Swadist recipe में स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें।
फ्रेंड्स, आज जो मैं रेसिपी लाई हूँ वो है Instantdessert. आज मैं दो तरह के डेजर्ट बना के आपको दिखाऊंगी जो कि बहुत ही ईजिली एंड क्विक बन जाता है। तो आइए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। तो पहले हम लोग बनाएंगे नारियल की बर्फ़ी और नारियल की स्टफ़ बर्फ़ी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कप डेसिकेटेड नारियल पाउडर और हाफ कप मिल्क पाउडर, ठीक है। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून कंडेंस मिल्क और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आप अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद के ले सकते हैं। और अभी मैं सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करूँगी और इसका एक सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करूँगी। अगर ये मिक्सचर आपको ज़्यादा ड्राई लगता है तो इसमें आप वन टेबल स्पून मिल्क यानी दूध ऐड कर दें इसमें। अगर आपका ये मिक्सचर जो ज़्यादा गीला हो जाए तो इसमें थोड़ा सा नारियल पाउडर या फिर मिल्क पाउडर ऐड कर लें। तो ये देखिए मेरा जो है डो कितना बढ़िया बनकर तैयार हो गया है, ठीक है। बहुत ज़्यादा गीला डो तैयार नहीं करना है। अब मैं इसे टू पार्ट में डिवाइड कर लूँगी। मैं इस डो का एक पार्ट लूँगी, उसमें मुझे फूड कलर ऐड करना है। आप अपने मनपसंद का फूड कलर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे लाइट येलो कलर का फूड कलर यूज किया है। एक पिंच, बस only one pinch food colour इसमें ऐड करना है और उसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका डो तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छे से मेरा फूड कलर जो है मिक्स हो चुका है। अब मैं एक फॉयल लूँगी और एक चॉपिंग बोर्ड लूँगी। उस फॉयल पर मैं थोड़ा सा घी लगा दूँगी और फिर इसे रोलर पिन से रोल करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने इसे रोल कर लिया है। अब जो इसके साइड्स हैं उसको मैं कट कर कर निकाल दूंगी ताकि इसका शेप जो है वो अच्छा आए। इसका साइड्स जो है वो वेस्ट नहीं होता है, उसे फिर से रोल करके बर्फ़ी बना सकते हैं। अब जो मैंने एक और वाइट पार्ट जो मैंने रखा था उसको इस तरह से मैंने शेप दे दिया है और उसको इसके अंदर स्टफ़ करेंगे और इस फॉइल के हेल्प से इस तरह से इसे रोल करेंगे। इसको बहुत सावधानी से रोल करें, ये थोड़ा सा फटता है तो इसे हाथ से इसे चिकना कर सकते हैं। अब मैं उसी फॉइल में इसे रैप कर कर फ्रिज में दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूंगी ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए।
तो फ्रेंड्स पंद्रह मिनट हो चुका है। अब आइए रैपर खोल के हम लोग देख चेक कर लेते हैं और इसे अपने पसंद के पीसेस में कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये सेट हो चुका है। अब मैं इसे कट करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही इजी एंड क्विक हमारा इंस्टेंट जो है स्टफ़ नारियल का बर्फ़ी बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है और ये बहुत ही क्विकली बन जाता है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे अपने घर पे ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। अभी हम लोग बनाएंगे फ्रेश कोकोनट एंड एप्पल की खीर। तो फ्रेंड्स, इस डेजर्ट को बनाने के लिए मैंने जो इंग्रेडिएंट्स लिया है वो है one cup chop apple. Apple को मैंने पील कर कर उसे स्मॉल पीसेज में कट कर लिया है। मैंने लिया है वन कप फ्रेश कोकोनट, जिसे मैंने ग्राइंड कर कर ले लिया है। मैंने लिया है हाफ लीटर फुल क्रीम दूध, half table spoon custard powder, तीन से चार कुटी हुई इलायची यानी कार्डामम पाउडर और कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और वन टेबल स्पून चीनी यानी शुगर। आप अपने स्वीटनेस के अकॉर्डिंग चीनी ले सकते हैं। मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है, उस पर एक पैन रख दिया है और उसमें मैं ऐड कर दूंगी हाफ लीटर दूध जो मैंने लिया था और उसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए मैं इसे एक अच्छा उबाल आने तक पकाऊंगी। तो दूध जो है बॉयल हो चुका है, तो अभी मैं इसमें ऐड कर दूंगी चीनी और इसे अच्छे से चीनी को और दूध को पका लूँगी। तो तीन से चार मिनट तक मैंने चीनी और दूध को अच्छे से पका लिया है। गैस का फ्लेम जो है वो लो मीडियम रखना है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं इसमें ऐड कर दूंगी नारियल यानी कोकोनट, एप्पल एंड इलायची पाउडर और इन सबको अच्छे से स्टर करते हुए पाँच मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, पाँच मिनट तक मैंने इसे पका लिया है। अब मैंने जो कस्टर्ड पाउडर लिया था उसे मैंने दूध में अच्छे से घोल लिया है। अब मैं इसमें इसे ऐड कर दूंगी। इससे क्या होगा ना कि इसका थिकनेस बहुत ही अच्छा आएगा और इसमें एक अलग फ्लेवर मिलेगा, ठीक है। तो तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए हम इसे पकाएंगे कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट तक मैंने पका लिया था। अब मैंने इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। ये देखिए देखने में कितना टेस्टी और कितना यमी लग रहा है। मैं इसे गार्निश करूँगी आ, कुछ जो ड्राई फ्रूट्स मैंने लिया था उससे। आप ड्राई फ्रूट्स चाहे तो साथ में भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये सर्व करने के लिए बिल्कुल ही तैयार है। आप चाहे तो इसे फ्रीजर में ठंडा करके भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी लगेगा आपको जैसे भी खाएं। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी ये दोनों डेजर्ट की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.